Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे INDIABULLS HOUSING FINANCE के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे आपको लगातार देखने के लिए मिल रहा है कि एक रैली आ रही है। देखो यहाँ पे पहली चीज़ तो आप लोग ये समझो कि आने वाले समय में HOUSING FINANCE कंपनीज अच्छा परफॉर्म कर सकती हैं, लेकिन अगर देखा जाए बेसिकली तो HOUSING FINANCE के अंदर भी यहाँ पे PNB HOUSING FINANCE fundamentally कोई बहुत आइडल कंपनी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कंपनी इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है। प्रमोटर्स की होल्डिंग वगैरह खत्म हो चुकी है, थोड़ा सा प्राइवेट यहाँ पे इन्वेस्टर्स अब आ चुके हैं, थोड़े बहुत फॉरेन इंस्टीट्यूशंस भी यहाँ पे अब बाइंग करने की कोशिश हो सकता है करें। अब एक चीज़ देखने वाली ये है कि कंपनी के अंदर यहाँ पे चार्ट्स पे एक डाउन साइड, यहाँ पे मतलब एक डाउन ट्रेंड में जो कंपनी थी काफ़ी सालों से, उसको वहाँ से अब एग्जिट किया है। तो फिलहाल के लिए चार्ट पैटर्न पे अगर पूछोगे तो यहाँ पे हम लोग को एक अच्छा खासा रनअप देखने के लिए मिल सकता है। हो सकता है आप लोग को यहाँ तक का एक अच्छा टारगेट देखने के लिए मिल जाए, ऑलमोस्ट 350 से, अ, 300 से 350 वाले लेवल्स तक के लिए आपको एक अच्छा टारगेट देखने के लिए मिल सकता है। अभी एक बार ये फ्रेश ड्राइंग कर देते हैं, तो यहाँ पे आपको एक अच्छा टारगेट देखने के लिए मिल सकता है। तो उस हिसाब से सोनली अगर आपको बाय करना है तो आप लोग बाय कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पे कोई बहुत लंबे समय तक इन्वेस्ट करने का हमें लगता नहीं है कोई फायदा है, फिर से वही चीज़ कहेंगे, क्योंकि INDIABULLS HOUSING FINANCE का आपको भी पता होगा कि बहुत बड़े यहाँ पे फैन नहीं है यहाँ पे, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स उतने कुछ खास नहीं है। यहाँ पे अगर सेल्स वगैरह की बात की जाए, रेवेन्यू वगैरह की बात की जाए, तो बहुत ज़्यादा कोई आपको इंक्रीमेंट देखने के लिए नहीं मिलेगा। इनफैक्ट अगर 2019 से देखा जाए तो डाउन साइड के अंदर है कंप्लीटली कंपनी। यहाँ पे सेल्स इनकी नहीं बढ़ रही है काफ़ी समय से। मार्जिन्स के अंदर मतलब फाइनेंशियल मार्जिन्स के अंदर देखोगे तो यहाँ पे थोड़ी सी कमी है। कंपनी ने वैसे अभी फिलहाल यहाँ पे नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स के फॉर्म में यहाँ पे अपना डेट उठाया है, मतलब 35,000 सीआर के आसपास। तो ये फिलहाल कंपनी के लिए एक पॉजिटिव फैक्टर है और रिजल्ट हो सकता है थोड़े से अच्छे आए, डिविडेंड वगैरह हो सकता है कि चांसेस हैं कि डिविडेंड भी एलोकेट करेंगे, तो यहाँ पे उस एक्सपेक्टेशन में कंपनी के प्राइसेस थोड़े से ऊपर भागते नजर आ रहे हैं। एनीवेज यहाँ पे देखो तो वॉल्यूम भी अच्छी आ रही है, तो कहीं ना कहीं किसी भी तरह से यहाँ पे बाइंग हो रही है और 55 मिलियन, 55.834 मिलियन अगर देखा जाए तो वॉल्यूम में यहाँ पे बाइंग हो रही है, तो ये की हैवी बाइंग है यहाँ पे। तो ये थोड़ा सा एक लंबा हम लोग को यहाँ पे लेके जा सकती है। पहला टारगेट इस केस के अंदर छोटा ही रखेंगे 181 का, लेकिन फिर यहाँ पे आते आते आप लोग को और अच्छे टारगेट्स मिल सकते हैं। अल्टीमेटली हो सकता है टारगेट आपको यहाँ तक वाले लेवल्स के भी मिल सकते हैं। तो ये टारगेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अभी फिलहाल आपके सर पे एक थोड़ा सा छोटा सा रेजिस्टेंस है, तो इससे थोड़ा सा एक बार को यहाँ पे रिटेस्ट करके ऊपर जा सकती है। तो अगर आपको सेफ बाइंग करनी है तो 181 के ऊपर करना है, अदरवाइज यहाँ पे आप लोग फ्रीली भी बाय कर सकते हो। स्टॉप लॉस छोटा रखना 5 से 10% के अंदर ही, क्योंकि स्टॉक देखो वॉलेटाइल है, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट्स अभी तक नहीं है, तो इतना ज़्यादा भरोसा इसके ऊपर मत करना। बस सिंपली अगर आपको यहाँ पे बाय करना है टेक्निकल रीजन से तभी आप यहाँ पे बाय करोगे, अदरवाइज कंपनी के फंडामेंटल्स फिर से उतनी अच्छे नहीं है, फिर से आपको ये बता देते हैं। अभी के लिए फिलहाल टारगेट हम लोग रखते हैं 351 का, और इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगले वीडियो में वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.